सब्सक्राइब कीजिए महेश टेक्निकल चैनल को, प्रेस कीजिए बेल आइकन को लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
Ladies and gentlemen.
Hello guys, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि किस तरह से आप इस एक problem को Solve कर सकते हैं जिसका नाम है Mobile Data Always On. तो गाइस ये जो problem है वो बहुत फ़ोन्स में नज़र आती है, ज़्यादातर Xiaomi phones में नज़र आती है। अगर आप कस्टम रोम्स वगैरह यूज़ कर रहे हो और आप अगर जियो सिम कार्ड यूज़ कर रहे हो तो आपने ये problem को देखा होगा। तो इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि इसे Solve कैसे करना है। तो आप देख सकते हैं मेरा पर यहाँ पर Data जो है वो on है। तो अगर मैं यहाँ पर ब्राउज करूँगा कोई भी चीज़ तो जाहिर सी बात है हमारा इंटरनेट जो on है तो हमारा ब्राउजिंग होगा। लेकिन अगर मैं अपने Data को ऑफ कर देता हूं तो मैं आपको दिखाता हूं कि हम क्या करने वाले हैं। देखिए हमने Data ऑफ कर दिया। Data ऑफ करने के बाद भी गाइस आपका इंटरनेट जो है वो चलता रहता है, यानी बैकग्राउंड में चलता रहता है। तो आप देख सकते हैं अभी भी मेरा इंटरनेट जो है वो वर्क हो रहा है Data ऑफ करने के बाद भी। तो गाइस ये जो problem है वो बहुत मेजर problem है, बहुत बड़ी problem है। तो इससे आपका रिचार्ज या फिर आपका टॉक टाइम भी कट सकता है अगर आपने Data का रिचार्ज नहीं किया होगा तो भी। आप देख सकते हैं यूट्यूब भी काफ़ी अच्छे से काम कर रहा है और Data बंद रखने के बावजूद। तो गाइज इस वीडियो में मैं इसी के बारे में बताऊंगा और इसे problem को जो है वो Solve करेंगे हम। तो इसे Solve करने के लिए गाइज आपको करना क्या है, आपको सारे स्टेप्स को फॉलो करना है। सबसे पहले तो आप अपने Data पैक को जो है यानी Data को जो है Mobile Data को ऑफ रखिए। उसके बाद आपको सिंपली सेटिंग्स में जाना है। फिर उसके बाद आपको सिम कार्ड्स में जाना है। सिम कार्ड्स में जाने के बाद आपका कोई भी Jio SIM card SIM one SIM two हो तो उससे उसके सेटिंग्स में चले जाइए। तो मेरा सिम वन सेटिंग्स में हम आ जाते हैं। इसके बाद आपको यहाँ पर नेटवर्क टाइप जो है उसे एल टी ई पे रखना है, ध्यान रखिए एल टी ई पे। उसके बाद आपको नीचे की तरफ एक्सेस पॉइंट नेम्स दिखाई देगा तो उस पर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपके सामने यहाँ पर ए पी एन सेटिंग आ जाएगी, तो उस सेटिंग को आपको ओके करना है और यहाँ से आपको डिलीट कर देना है। तो आपकी जो डिफ़ॉल्ट सेटिंग है वो डिलीट हो जाएगी। हम यहाँ पर न्यू क्रिएट करेंगे। तो न्यू क्रिएट करने के लिए गाइस आपको प्लस आइकन पर क्लिक करना है। प्लस आइकन पर जैसे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको सेटिंग्स के लिए पूछेगा। तो सबसे पहले तो आप ए पी एन नेम में यहाँ पर जो नेम है यहाँ पर आप कुछ भी दे सकते हैं। तो मैं यहाँ पर महेश टेक्निकल्स दे देता हूँ। उसके बाद आपको ए पी एन जो है ये बहुत इंपॉर्टेंट है, यहाँ पर आपको जियो नेट लिखना है, वो भी स्मॉल लेटर्स में। तो इस बात का आप ध्यान रखें, स्मॉल लेटर्स में होना चाहिए। और यहाँ पर लिखना है आपको जियो नेट। जियो नेट लिखने के बाद आपको सिंपली ओके कर देना है। ओके करने के बाद आपको स्क्रॉल डाउन करना है और आपको यहाँ पर एक ऑप्शन दिखाई देगा जो कि है ए पी एन टाइप। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ए पी एन टाइप, तो इसको आपको क्लिक करना है और यहाँ पर आपको लिखना है स्मॉल लेटर्स में डिफ़ॉल्ट। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं स्पेलिंग्स, तो ठीक से लिखिएगा, यहाँ पर गलती ना करें। डिफ़ॉल्ट लिखना है आपको और वो भी स्मॉल लेटर्स में। जैसे लिख के हो जाए आपको सिंपली ओके कर देना है।
ओके करने के बाद गाइज आपको सिंपली और स्क्रॉल डाउन करना है। यहाँ पर प्रोटोकॉल दिखाई देगा गाइज आपको एपीएन प्रोटोकॉल, तो इसे वी पी फोर और पी सिक्स पे रखना है, यानी दोनों दोनों को आपको रखना है और लास्ट वाले ऑप्शन को ही आपको ले लेना है दोनों में। इसके बाद आपको सिंपली बैरियर्स पर जाना है। बैरियर्स में जाने के बाद आपको यहाँ पर सिंपली एल टी को सिलेक्ट करना है और कोई भी चीज़ सिलेक्ट ना करें और ओके कर दीजिए। इतना करने के बाद आपकी सेटिंग्स हो चुकी है। आपको सिंपली थ्री डॉट पे क्लिक करके इसे सेव कर लेना है। तो सेव करने के बाद गाइस आपको सिंपली अब आपकी जो problem है वो Solve हो चुकी है। तो अगर हम चेक करके आपको दिखाए तो हम चेक कर लेते हैं यहाँ पर। तो यहाँ पर देखिए मेरा Data जो है मैं इसे on कर देता हूँ। on करने के बाद पहले इसे यूज़ करेंगे, फिर ऑफ करने के बाद भी यूज़ करके देखेंगे। तो यहाँ अगर मैं यहाँ पर यहाँ पर सिंपली सर्च कर देता हूँ गूगल, तो चलिए हम यहाँ पर सर्च कर देते हैं। तो जैसे मैं गूगल टाइप करता हूँ तो जाहिर सी बात है हमारा इंटरनेट जो है on है तो ब्राउज़ होना चाहिए, तो ब्राउज़ हो रहा है। तो अगर हम अब अपने इंटरनेट Data को ऑफ कर देंगे तो तब देखते हैं कि क्या होता है। तो हम इसे क्लियर कर देते हैं। इसके बाद Data को जो है वो ऑफ कर देते हैं और अब हम सर्च करके देखते हैं कि हमारा problem जो है वो Solve हुआ है या नहीं हुआ है। तो हम यहाँ पर गूगल सर्च करेंगे, देखिए यहाँ पर एरर आ गया है। तो गाइस इस तरह से आप इस problem को Solve कर सकते हैं। बहुत ही मेजर problem है गाइस, तो इसे Solve कर लीजिए। तो अगर आप देख लीजिए आपके फ़ोन में भी ऐसा problem आ रहा है तो तो मैं यहाँ पर आपको दिखा दूँ मेरा Data ऑफ है और मेरा यूट्यूब भी अब ऑफ आ रहा है। तो अगर मैं आप अपने Data को on कर देता हूँ तो ये तुरंत आपका इंटरनेट भी on हो जाएगा। तो आप देख सकते हैं नीचे की तरफ, तो यहाँ पर मेरा इंटरनेट भी on हो चुका है। तो गाइस अब ब्राउजिंग हो रही है। अगर मैं Data को ऑफ कर दूँ, फिर से एक बार चेक कर लेते हैं। ऑफ करने के बाद गाइस अगर मैं ब्राउजिंग को ट्राई करूँ तो यहाँ पर देखिए आप on ऑफलाइन जा चुके हैं, ऐसा मैसेज यहाँ पर आ चुका है। तो गाइस इस तरह से हमने इस problem को जो है Solve कर दिया है। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को जिसका नाम है Mahesh Technicals. Thank you so much for watching guys.